हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप? उम्मीद है कि बहुत ही अच्छे होंगे और हमारे Optics सीरीज से अपनी पढ़ाई आप कर रहे होगे। एग्जाम बहुत करीब है, पहले से कहीं अधिक मेहनत करो, हम भी आपके लिए और अधिक मेहनत करने को तैयार हैं। देखो Optics में लेक्चर नंबर 17 और लेक्चर नंबर 18 में हमने आपको Microscope telescope चैप्टर को पूरा डिटेल पढ़ाया था, जिसको आप हिंदी में कहते हो दूरदर्शी और सूक्ष्मदर्शी। लेक्चर नंबर 19 में हम उसी चैप्टर का न्यूमेरिकल लगवाने जा रहे हैं और इसी के बाद लेक्चर नंबर 20 में पूरे पूरे Optics के मास्टरपीस क्वेश्चन लगवाएंगे, जो अक्सर मेडिकल इंजीनियरिंग के एग्जामिनेशन में पूछे गए या फिर आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे गए। तो लेक्चर नंबर 19 में हम शुरू करने जा रहे हैं Microscope telescope चैप्टर का न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल नंबर 1। आप देखना, एक यौगिक सूक्ष्मदर्शी जिसको आप compound microscope भी कहते हो, ठीक, के अभिदृश्यक जिसको आप ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हो द्वारा आवर्धन 8 है। यदि सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता 32 है, 32, तो अभिनेत्र लेंस द्वारा आवर्धन क्षमता ज्ञात करो। ठीक, आप देखो इसी चैप्टर में हमने आपको पढ़ाया था कि Microscope की आवर्धन क्षमता जिसको कैपिटल एम से लिखते हैं और ऑब्जेक्टिव लेंस जिसको आप अदृश्यक लेंस कहते हो उसकी आवर्धन क्षमता को स्मॉल एम लिखेंगे, सफिक्स में वो लगा देंगे। क्यों? Objective lens. अच्छा, उसी प्रकार आईपीस जिसको आप नेत्रिका कहते हो, अभिनेत्र लेंस कहते हो, उसकी भी आवर्धन क्षमता को स्मॉल एम से लिखेंगे और सफिक्स में ई लगा देंगे और दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। श्रांत नेत्र की अवस्था में आप देख रहे हो यहाँ पे आवर्धन क्षमता है। आपको फिर समझाएं, ऑब्जेक्टिव लेंस या आईपीस की आवर्धन क्षमता को आप किससे लिखोगे? स्मॉल एम से, स्मॉल एम से। रेखीय आवर्धन भी आप कह सकते हो। अच्छा, उसी प्रकार से सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता को कैपिटल एम से लिखोगे तो M O into M E this will be equal to capital M. अब आप क्वेश्चन पे आ जाओ। आप देखना, एक यौगिक सूक्ष्मदर्शी के अदृश्यक लेंस द्वारा आवर्धन यदि 8 है, ठीक, तो आप जानते हो यहाँ पे कितना हो गया, 8 हो गया। आपको अभिनेत्र लेंस द्वारा आवर्धन ज्ञात करना है, मतलब रेखीय आवर्धन ज्ञात करना है। यहाँ इक्वल का सिंबल लगाओ, यहाँ इंटू लगाओ और यहाँ पे एम ई करो। अब एम ई का मान निकालो तो आप जानते हो M E that is equal to यहाँ पे कितना, 32 अपान 8, आठ चौक बत्तीस, आप जानते हो M E that is equal to 4। ये क्वेश्चन नंबर 1 था। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 आप देखना, एक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई 14 सेंटीमीटर तथा श्रांत नेत्र के लिए आवर्धन क्षमता 25 है। आवर्धन क्षमता को किससे लिखते हो? कैपिटल एम से। नेत्रिका की फोकस दूरी 5 है। वस्तु की अभिदृश्यक से दूरी तथा अभिदृश्यक की फोकस दूरी ज्ञात करो। आपको बताएं क्वेश्चन किसका है? Microscope का, compound microscope का। आप जानते हो उसकी लंबाई कितना दिया हुआ है? 14 सेंटीमीटर। Microscope में आपने पढ़ा था। देखो अभिदृश्यक से नेत्रिका के बीच की दूरी को अगर हम स्मॉल डी से लिखें या एल से लिखें, ठीक, तो ऐसी कंडीशन में डी बराबर आपका होगा V O plus F E. आप यहाँ पे कह सकते हो D that is equal to V O plus F E. ध्यान देना, श्रांत नेत्र की अवस्था में अवदृश्यक के द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब कहाँ पे होता है? नेत्रिका के फोकस पर होता है। तो ऐसी कंडीशन में आप देख रहे हो वीओ का मतलब क्या हुआ? अवदृश्यक से प्रतिबिंब की दूरी, और एफ का मतलब क्या हुआ? नेत्रिका की फोकस दूरी, दोनों का टोटल कर दो, यही क्या कहलाएगा? अवदृश्यक से नेत्रिका के बीच की दूरी, और जिसको यहाँ पे फिलहाल किससे डी से लिखा जा रहा है। अब देखो सूक्ष्मदर्शी की लंबाई कितना दिया? 14 सीएम, तो यहाँ पे कितना 14 हो गया, इक्वल है तो हमने इक्वल लगा दिया। अब आप आगे देखो, और श्रांत नेत्र के लिए आवर्धन क्षमता कितनी है? 25 है, यानी कैपिटल एम यहाँ पे इनफाइनाइट कर दो बराबर कितना? 25, तो यहाँ पे कितना? माइनस पच्चीस। आप जानते हो आवर्धन क्षमता हमेशा किससे माइनस में लिखी जाती है, क्योंकि वस्तु का उल्टा प्रतिबिंब बनाता है compound microscope. अब ऐसी कंडीशन में आप देखो नेत्रिका की फोकस दूरी 5 है, ठीक, तो यहाँ पे कितना 5 लिख दो एफ ई। तो पहले तो आप एक काम करो, पहले आप वीओ का मान निकाल लो, ठीक, तो वीओ ये बराबर हो जाएगा 14 माइनस फाइव, आप जानते हो 14 में 5 घटाओ कितना बचा? 9, 9 सी एम। मतलब अवदृश्यक Lens से 9 सेंटीमीटर दूर प्रतिबिंब बनेगा, किधर? नेत्रिका की ओर। अवदृश्यक Lens अपना जो प्रतिबिंब बनाएगा वो अपने से 9 सेंटीमीटर दूर बनाएगा, और किधर बनाएगा? नेत्रिका की तरफ। अब उसके बाद चलो आप जानते हो आवर्धन क्षमता कैपिटल एम इक्वल टू, यहाँ पे माइनस का सिंबल पहले लगेगा, अब यहाँ पे वीओ अपान, ठीक, यूओ इंटू फिर कैपिटल डी अपान एफ ई, ये हो गया। अब आप देखो क्या क्या वैल्यू आपको मालूम है। श्रांत नेत्र की अवस्था में मतलब एम इनफाइनाइट, ये आपको मान मालूम है कितना? 25 सेंटीमीटर। श्रांत नेत्र की अवस्था में आपको मान मालूम है कितना? माइनस पच्चीस, तो यहाँ पे कितना हो गया? Minus twenty five equal to, अब वीओ, वीओ का मान कितना? 9 सेंटीमीटर, तो माइनस नौ हो गया, सेंटीमीटर भी चाहे लिख दो, अपान करो, फिर यूओ, यूओ का मान आपको नहीं मालूम है, कोई बात नहीं, यूओ ऐसे ही रहने दो। यूओ का मतलब समझे, अवदृश्यक से वस्तु की दूरी इंटू डी कितना? 25 सेंटीमीटर। फिर एफ ई, एफ ई कितना आप दिया हुआ 5 सेंटीमीटर, यहाँ पे 5 हो गया, सेंटीमीटर और सेंटीमीटर, ठीक। तो आप जानते हो अच्छे तरीके से सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल भी हो गया, ठीक। आप जानते हो 5 को इससे कैंसिल करो कितना आ जाएगा? 5 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। तो नौ पचे पैंतालीस यहाँ पे, तो यहाँ पे हो गया minus twenty five that is equal to minus और नौ पचे पैंतालीस, यहाँ पे पैंतालीस बटा यू ओ ये आ गया, ठीक। माइनस माइनस कैंसिल भी कर दो आप यहाँ पे, तो ऐसी कंडीशन में आप देखोगे यू ओ बराबर कितना? पैंतालीस बटे पच्चीस, ठीक। आप इसी को सॉल्व करो तो 45 को जब 25 से डिवाइड करोगे आप देखना।
forty five divide by twenty five equal to one point eight, तो ये बराबर हो जाएगा वन पॉइंट एट सी एम में। आप जानते हो यूओ का मतलब क्या हुआ, अदृश्यक लेंस से वस्तु की दूरी, तो आप जानते हो दूरी यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या सेंटीमीटर में ली जा रही है, ठीक है सेंटीमीटर में हो गया। अच्छा उसके बाद चलो फिर क्या निकालना है, आप देखो वस्तु की अदृश्यक से दूरी, तो आप जानते हो वस्तु की अदृश्यक से दूरी निकल आई यूओ बराबर कितना वन पॉइंट एट सी एम, ये निकल आया। अच्छा उसके बाद देखना और अदृश्यक की फोकस दूरी निकालनी है, बहुत ही आसान। आप जानते हो one upon V minus one upon U that is equal to one upon F, और किसके अदृश्यक के लिए, तो यहाँ पे एफ ओ, यू ओ और वी ओ चिन्ह सहित मान रखो। तो आप जानते हो वन अपान वी ओ, आप जानते हो प्रतिबिंब कितनी दूर बना था, नौ सेंटीमीटर दूर बना था, तो यहाँ पे कितना वन अपान नाइन, लेकिन किसमें, प्लस में। क्यों प्लस में, आप जानते हो अदृश्यक लेंस के दूसरी ओर बना था, फिर माइनस, फिर यहाँ पे वन अपान यू ओ कितना वन पॉइंट एट सी एम, तो वन पॉइंट एट तो लिखेंगे ठीक, लेकिन माइनस सिंबल लगाएंगे, क्यों, अदृश्यक के बाईं ओर वस्तु होता है। फिर बराबर चलो यहाँ पे और वन अपान एफ ओ, अब इसी को आप सॉल्व कर दो तो यहाँ पे हो जाएगा one upon nine minus minus plus one upon one point eight that is equal to कितना वन अपान एफ ओ। अब इसको जब आप सॉल्व करोगे यहाँ पे तो एक काम करते हैं, यहाँ पे वन पॉइंट एट है ना, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर देना, तो हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। तो आप आगे देखना, इसको हटाते हैं, आप देखना वन अपान नाइन प्लस ऊपर टेन और नीचे एटीन, यहाँ पे कितना वन अपान एफ ओ। आप जानते हो ऐसा क्यों किया, यहाँ पे नौ अट्ठारह एलसीएम लेने में आसानी हो जाएगी। तो आप जानते हो यहाँ पे वन पॉइंट एट लिखा था, सीधे हम अट्ठारह कर नहीं सकते थे, तो ऊपर नीचे हमने टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप आगे देखना, फिर एटीन यहाँ पे क्या है एलसीएम हो गया, तो नौ दूनी अट्ठारह, ठीक, और दो को एक से गुणा करो कितना दो हो जाएगा, और प्लस अट्ठारह अट्ठारह एक, एक को दस से गुणा करो यहाँ पे दस हो जाएगा, तो बराबर कितना वन अपान एफ ओ। आप जानते हो दस और दो कितना हुआ बारह, तो बारह बटे अट्ठारह बराबर कितना वन अपान एफ ओ। अब आप इसको कैंसिल करो, आप जानते हो तीन चौक बारह और यहाँ पे तीन छक अट्ठारह, ठीक। फिर आप यहाँ पे आओ दो दूनी चार और दो तिया छः, इस प्रकार से आप देख रहे हो वन अपान एफ ओ बराबर कितना आया दो बटे तीन। तो this implies F O that is equal to तीन बटे दो सेंटीमीटर या बराबर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये आपका आंसर निकल के आया, दो क्वेश्चन आपका लग गया। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री, एक सूक्ष्मदर्शी के अपदृश्यक तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः एक सेंटीमीटर व पाँच सेंटीमीटर हैं। यदि श्रांत नेत्र के लिए, मतलब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, अनंत पे, हमारा नेत्र बिल्कुल रिलैक्स कंडीशन में होगा, नेत्र लेंस के चारों की मांसपेशियां बिल्कुल ढीली होंगी, कोई जोर, कोई तनाव, कोई दबाव हमारे नेत्र पर नहीं होगा, बिल्कुल रिलैक्स कंडीशन होगा। ठीक है, तो श्रांत नेत्र के लिए आवर्धन क्षमता कितनी है, पैंतालीस। तो आपको सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बतानी है, कैसे निकाला जाए आप देखना। देखो सूक्ष्मदर्शी की लंबाई श्रांत नेत्र की अवस्था में, इसके पहले भी क्वेश्चन लगा भी था, आप जानते हो अगर डी से लिखे हैं तो बराबर क्या होता है, डी बराबर वी ओ प्लस एफ ई। फिलहाल अब आप पहले देखना क्या क्या दिया हुआ है। आप जानते हो फोकस दूरियां क्रमशः कितना है, एक सेंटीमीटर व पाँच सेंटीमीटर दिया है, तो आप यूं कह सकते हो गिवन। पहले देखो क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है। F O that is equal to plus one C M and, ठीक, और F E that is equal to plus five C M. F O F E का मान दिया हुआ है। अच्छा, उसके बाद चलो आवर्धन क्षमता दिया है एम, लेकिन किस कंडीशन में, जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बनता है, अनंत पे, शांत नेत्र की अवस्था में, तो आप सफिक्स में इनफाइनाइट लगाओगे, बराबर कितना दिया, माइनस पैंतालीस, ये हो गया। अब ऐसी कंडीशन में आपको निकालना क्या, सूक्ष्मदर्शी की लंबाई निकालनी, मतलब डी का मान निकालना है, मतलब वी ओ प्लस एफ ई निकालना है। पहले एक काम करते हैं, पहले वी ओ निकालते हैं और एफ ई दिया हुआ दोनों जोड़ देंगे, आंसर निकल आएगा। तो आप जानते हो श्रांत नेत्र की अवस्था में सूक्ष्मदर्शी की जो आवर्धन क्षमता होती है उसका फार्मूला एम इनफाइनाइट यहाँ पे लिख दें, that is equal to minus और वी ओ अपान यू ओ और इंटू डी अपान एफ ई, ये फार्मूला होता है। अब देखो क्या क्या मान दिया हुआ है, तो एम का मान कितना दिया पैंतालीस, तो यहाँ पे हो गया माइनस पैंतालीस बराबर वी ओ नहीं मालूम, यू ओ नहीं मालूम, ठीक, इंटू डी पच्चीस और एफ ई कितना पाँच, ठीक। आप सॉल्व करो इसको, minus forty five that is equal to, अच्छा इसको कैंसिल करो, पाँच एकम पाँच और पचाम पच्चीस, ये हो गया, तो बराबर आपका हो गया माइनस पैंतालीस बराबर फाइव और यहाँ पे वी ओ अपान यू ओ, ये हो गया, ठीक। तो आप जानते हो पाँच नौ पैंतालीस, तो आप यूँ कह सकते हो कि वी ओ अपान यू ओ बराबर माइनस नाइन। अच्छा, अगर आपसे पूछें यू ओ का मान बताओ, तो यू ओ का मान कितना हो जाएगा, यू ओ बराबर, इसको आप इधर ले जाओ तो यहाँ पे माइनस वी ओ अपान नाइन, ये निकल आया, किसका, यू ओ का मान। आप जानते हो one upon V minus one upon U that is equal to one upon F. अच्छा, अगर ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए कहना हो तो सब जगह सफिक्स में हम यहाँ पे क्या ओ ओ ओ लगा देंगे। तो ऐसी कंडीशन में आप देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे हो जाएगा वन अपान वी ओ, तो वी ओ का मान नहीं मालूम, कोई बात नहीं, आप रहन दो, वी ओ ऐसे ही छोड़ दो, माइनस वन अपान यू ओ, तो यू ओ का मान यहाँ पे आप देख रहे हो कितना है, माइनस वी ओ अपान नाइन, तो यहाँ पे हो गया minus V O upon nine that is equal to one upon F O, तो इसका मान कितना दिया हुआ है आप देखो।
एक सेंटीमीटर, ठीक। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन, ये तो इस प्रकार से आप देखोगे one upon V O plus nine upon V O that is equal to one. V O यहाँ पे एलसीएम हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा one plus nine that is equal to one, nine plus one कितना टेन हो गया, तो टेन अपान वी ओ बराबर वन। आप यहाँ पे देख रहे हो टेन अपान वी ओ बराबर कितना वन, तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, तो वी ओ बराबर कितना हो जाएगा टेन सी एम, ये निकला। अब हमको तो यहाँ पे क्या Microscope की लंबाई चाहिए ना, तो Microscope की लंबाई आप अच्छी तरीके से जानते हो, डी बराबर वी ओ प्लस एफ ई, तो डी बराबर वी ओ, तो वी ओ का मान कितना निकला दस सेंटीमीटर प्लस एफ ई का मान दिया हुआ है कितना पाँच सेंटीमीटर, ठीक, तो डी बराबर कितना पंद्रह सेंटीमीटर। मतलब श्रांत नेत्र की अवस्था में Microscope की जो लंबाई होगी वो पंद्रह सेंटीमीटर होगी, मतलब ऑब्जेक्टिव लेंस से आईपीस के बीच की दूरी कितनी होगी पंद्रह सेंटीमीटर। ये आपने देखा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर में आप देखना, एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी मतलब compound microscope में अवदृश्यक मतलब ऑब्जेक्टिव लेंस तथा इससे बने वास्तविक प्रतिबिंब के बीच की दूरी 18 सेंटीमीटर है। एक बात गौर करना, क्वेश्चन में क्या कहा गया, वास्तविक प्रतिबिंब, और वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा लेंस के दाईं ओर बनता है, वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनता है, ठीक। तो ऐसी कंडीशन में आप देखना वस्तु की दूरी कितनी 18 सेंटीमीटर, कहां से, अवदृश्यक लेंस से। आप यूं कह सकते हो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, या आप यूं कह सकते हो गिवन, देखो क्या दिया हुआ है, ठीक। आप जानते हो अवदृश्यक तथा इससे बने वास्तविक प्रतिबिंब के बीच की दूरी 18 सेंटीमीटर है, मतलब वीओ बराबर प्लस एटीन सी एम, ये दिया हुआ है। अच्छा, एफओ भी दिया हुआ है प्लस जीरो पॉइंट फोर सी एम। अच्छा, एफ ई भी दिया हुआ है, आप देखो that is equal to two point zero C M, ठीक। तो आपको निकालना क्या है, श्रांत नेत्र की अवस्था में Microscope की आवर्धन क्षमता कितनी होगी, और दूसरा हमको निकालना है कि जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने तब आवर्धन क्षमता कितनी होगी, हमको निकालना है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले आप देखो आवर्धन क्षमता निकालने के लिए हमको अवदृश्यक लेंस से वस्तु की दूरी मतलब यूओ की आवश्यकता पड़ेगी, तो पहले हम उसी को निकाल लेते हैं। आप यूं कह सकते हो फॉर ऑब्जेक्टिव लेंस, ठीक, one upon V minus one upon U that is equal to one upon F. अच्छा, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए सब जगह ओ लगा दो। अब हमको देखो क्या वीओ मालूम है, एफओ मालूम है, यूई निकालना है। तो एक काम करते हैं, पहले यूई को आप उधर भेज दो, इसको इधर बुला लो। One upon V O minus one upon F O that is equal to one upon U O.
अब आप आगे देखना, तो one upon V O, V O की वैल्यू कितनी दी है, अट्ठारह, तो plus eighteen minus one upon F O. आप जानते हो उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा प्लस में होती है, इसका मान कितना दिया जीरो पॉइंट फोर, तो हमने जीरो पॉइंट फोर लिख दिया, और ये वन अपान यू ओ। अब आप आगे देखना, यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर है ना, हम चाहते हैं कि यहाँ पे फोर हो जाए, तो इसके लिए आप एक काम करो, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे हो जाएगा वन अपान एटीन माइनस, और यहाँ पे हो जाएगा टेन अपान फोर। ऊपर नीचे दस से मल्टीप्लाई कर दिया, पॉइंट हट गया, खाली पॉइंट हटाना चाह रहे थे बस, बराबर वन अपान यू ओ। अब आगे चलते हैं फिर, आप देखना, तो यहाँ पे आप देखो एलसीएम क्या होगा, थर्टी सिक्स हमने एलसीएम ले लिया, ठीक। तो आप जानते हो अठारह दूना छत्तीस, यहाँ पे दो हो गया, और यहाँ पे चार है ना, नौ चौक छत्तीस, नौ को दस से मल्टीप्लाई करो तो यहाँ पे कितना हो जाएगा नाइन्टी, और बराबर कितना वन अपान यू ओ ये, ठीक। अब दो में नब्बे गया, कितना हुआ अट्ठासी बटे छत्तीस बराबर वन अपान यू ओ, ठीक। तो यू ओ का मान देखो कितना, यू ओ बराबर छत्तीस बटे अट्ठासी, ठीक। अब इसको सॉल्व किया जाए, यहाँ पे आप जानते हो चार को नौ से, चार नौ छत्तीस, और यहाँ पे कितना बाईस, तो इस प्रकार से आ गया नौ बटे बाईस। तो यू ओ बराबर निकला नौ बटे बाईस सेंटीमीटर। अब आगे चलते हैं, आवर्धन क्षमता निकालनी है, तो आवर्धन क्षमता एम, अच्छा वो भी कब, शांत नेत्र की अवस्था में, M infinite that is equal to minus V O upon U O और into D upon F E, ठीक। आप आगे चलो, माइनस वी ओ, तो वी ओ का मान आप देखो कितना दिया अट्ठारह सेंटीमीटर, तो यहाँ पे अट्ठारह हो गया, मात्रक नहीं लिख रहे हैं, आप जानते हो ऊपर नीचे मात्रक यहाँ पे कट जाएगा, सेंटीमीटर सेंटीमीटर, और यहाँ भी सेंटीमीटर सेंटीमीटर कट जाएगा, तो ना सब काम नहीं बढ़ा रहे, मात्रक नहीं लिख रहे हैं। बटे यू ओ, तो यू ओ का मान कितना नौ बटे बाईस, तो यहाँ पे नौ बटे बाईस गुणे डी का मान कितना पच्चीस, और बटे एफ ई, एफ ई का मान दिया हुआ टू पॉइंट जीरो, मतलब क्या टू, ठीक। तो इस प्रकार से आप देखोगे एम सफिक्स में इनफाइनाइट, क्यों, क्योंकि शांत नेत्र की अवस्था में आप निकाल रहे हो, तो यहाँ पे हो जाएगा फिर माइनस अट्ठारह गुणे बाईस, ये डबल बटे ना ऊपर चला जाएगा, गुणे पच्चीस बटे फिर यहाँ पे नौ और गुणे दो। अब इसी को सॉल्व करना है, तो एम यहाँ पे इनफाइनाइट माइनस, आप जानते हो इसको कैंसिल करो, यहाँ पे कितना ग्यारह हो गया, ठीक, यहाँ पे नौ दूनी अठारह हो गया, ठीक, और आप यहाँ पे देखना पच्चीस दूना पचास हो जाएगा, पचास गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, ठीक। तो M infinite that is equal to ग्यारह पच्चीस पचपन माइनस पाँच सौ पचास।
ये आप मतलब समझे, जितनी बड़ी वस्तु होगी उसका 550 गुना बड़ा प्रतिबिंब बनेगा और वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनेगा, माइनस चिन्ह बोल रहा है। इस प्रकार से आपने देखा क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। अब चलते हैं क्वेश्चन के सेकंड पार्ट पे। क्वेश्चन के सेकंड पार्ट में आप देखना, सेकंड पार्ट में कह रहा है कि आवर्धन क्षमता फिर बताओ, लेकिन कब, जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, 25 सेंटीमीटर की दूरी पर बने। तो उसका फार्मूला लेक्चर नंबर 17, लेक्चर नंबर 18 आपने डेरिवेशन किया है, बाकायदा डायग्राम बना के हमने उसका डेरिवेशन कराया आवर्धन क्षमता का दोनों केसेस में। तो हम निकालते हैं, आप देखना एम यहाँ पे और सफिक्स में डी। आप पूछो कि डी क्यों लिख रहे हैं, इस समय आवर्धन क्षमता तब निकाली जा रही है जब अंतिम प्रतिबिंब स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है, और ऐसी कंडीशन में फार्मूला निकला था माइनस वी ओ अपान यू ओ, ठीक, और one plus D upon F E. अब आप आगे देखना, तो एम सफिक्स में D is equal to minus V O, तो वी ओ का मान आप देखो 18 सेंटीमीटर, मात्रा कहीं नहीं लिख रहे हैं, तो यहाँ पे कितना हो गया 18, ठीक। फिर यूओ, यूओ का मान अभी हमने निकाला मेहनत करके नौ बटे बाईस, तो यहाँ पे हो गया नौ बटे बाईस, फिर ब्रैकेट शुरू हो गया। अब यहाँ पे वन प्लस फिर 25, आप जानते हो डी का मान कितना 25, फिर एफ ई, एफ ई का मान कितना 2.0, मतलब क्या 2, ये लो। तो इस प्रकार से आप कहोगे एम सफिक्स में डी माइनस यहाँ पे 18 गुणे बाईस बटे नौ, फिर ब्रैकेट शुरू, और यहाँ पे कितना वन प्लस पच्चीस को दो से भाग करो बारह दशमलव पाँच, ये निकला। आप जानते हो नौ एक कम और नौ दूनी अट्ठारह और बाईस दूना चौवालीस, तो आप यहाँ पे कहोगे एम सफिक्स में डी बराबर माइनस चौवालीस और यहाँ पे बारह कितना तेरह दशमलव पाँच। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आप जानते हो चौवालीस गुणे तेरह दशमलव पाँच, आप देखो तेरह दशमलव पाँच गुणे चौवालीस बराबर कितना पाँच सौ चौरानबे। तो आप यूं कहोगे एम और सफिक्स में D that is equal to minus पाँच सौ चौरानबे। मतलब जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनेगा उस समय जो प्रतिबिंब की लंबाई होगी वो वस्तु की लंबाई की पाँच सौ चौरानबे गुना होगी और साथ ही साथ वस्तु के सापेक्ष उल्टी होगी। कैसे जान पाए? माइनस का सिंबल। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देख रहे हो, एक सूक्ष्मदर्शी के अवदृश्यक तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः एक सेंटीमीटर तथा दो सेंटीमीटर हैं। यदि इन लेंसों के बीच की दूरी बारह सेंटीमीटर हो तथा अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो, मतलब जान पाए श्रांत नेत्र की अवस्था। आप आगे देखना, तो ज्ञात करो वस्तु की अवदृश्यक से दूरी कितनी होगी, अदृश्य द्वारा उत्पन्न रेखीय आवर्धन कितना होगा और सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कितनी होगी। तीन बातें पूछी जा रही हैं। पहले तो आप देखो क्वेश्चन में दिया क्या क्या है, जो दिया पहले उसको हम यहाँ पे लिखते हैं गिवन। आप देखना सबसे पहले देखो एक सूक्ष्मदर्शी के अवदृश्य तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः एक सेंटीमीटर व दो सेंटीमीटर हैं। आप यूं कह सकते हो F O that is equal to plus one C M, F E that is equal to
Plus.
two C M. अच्छा, उसके बाद चलो, और दोनों के बीच की दूरी आप जानते हो श्रांत नेत्र की अवस्था में दोनों के जो बीच की दूरी होती है, ठीक, उसको हम किससे लिखेंगे, डी से, और डी बराबर क्या होता है, V O plus F E, और इसका मान दिया हुआ है कितना, बारह सेंटीमीटर। ये कब की बात है, जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पे बने। D infinite that is equal to V O plus F E. अब क्वेश्चन में आप देखो डी का मान कितना दिया है, बारह सेंटीमीटर, तो यहाँ पे कितना हो गया, बारह सेंटीमीटर, फिर इक्वल करो। उसके बाद आप देखना वी ओ, तो वी ओ का मान नहीं मालूम है, कोई बात नहीं, वी ओ ऐसे ही रहने दो, प्लस एफ ई, एफ ई का मान मालूम है कितना, दो सेंटीमीटर, तो यहाँ पे कितना, दो सेंटीमीटर। आप जानते हो उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा प्लस में होती है, ये भी प्लस में होगी और ये भी प्लस में होगी। अब ऐसी कंडीशन में फिर वी ओ, तो वी ओ बराबर हो जाएगा बारह सेंटीमीटर माइनस दो सेंटीमीटर, तो वी ओ बराबर हो जाएगा फिर दस सेंटीमीटर। ये ऐसे। For a lens we know that, एक लेंस के लिए हम जानते हैं कि one upon V minus one upon U that is equal to one upon F. अच्छा, पहले पार्ट में क्या वस्तु की अदृश्य से दूरी बतानी है, अदृश्य लेंस को आप ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हो, सफिक्स में क्या ओ लगाएंगे, ठीक, तो आप सब जगह ओ लगा दो, वी ओ, यू ओ और एफ ओ। अब देखो क्या क्या मालूम है, वी ओ मालूम है दस सेंटीमीटर, तो आप जानते हो one upon और यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन, लेकिन किसमें, प्लस में, क्योंकि आप जानते हो उत्तल लेंस दूसरी ओर दाईं ओर प्रतिबिंब बनाएगा, दाईं ओर की दूरी कहाँ, प्लस सिंबल के साथ, minus one upon U O, यही तो निकालना है। आप देखो वस्तु की अदृश्यक से दूरी, इसी यू ओ का मान निकालना है, बराबर चलो वन अपान एफ ओ, तो आप जानते हो फोकस दूरी कितना, प्लस वन। आप सॉल्व करो इसको, minus one upon U O, इसको आप उधर ले जाओ, इसको आप इधर ले आओ, तो वन अपान टेन ये इधर आ जाएगा माइनस वन अपान वन, और यहाँ पे कितना, ये minus one upon U O उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, ये plus one upon U O. तब ऐसी कंडीशन में आप देखना यहाँ पे टेन एल सी एम हो गया, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, आप जानते हो वन माइनस टेन बराबर वन अपान यू ओ। आप जानते हो वन में टेन जाएगा कितना, नाइन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा minus nine upon ten, that is equal to one upon U O. U O that is equal to minus ten upon nine. आप इसी को सॉल्व कर दो तो आप जानते हो U O that is equal to दस को नौ से भाग करो, एक दशमलव समथिंग आएगा आपका, one point one one one, one point one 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 centimetre, या यू ओ बराबर या लगभग बराबर कह दो आप माइनस वन पॉइंट वन सेंटीमीटर। ये निकला लेंस से, यानी कौन सा अदृश्यक लेंस है, वस्तु की दूरी। आप पूछोगे माइनस सिंबल आ रहा है, माइनस क्यों आ रहा है, तो आप जानते हो वस्तु बाईं तरफ होगा ना, और बाईं तरफ की दूरी का माइनस सिंबल के साथ होती है, इसलिए माइनस सिंबल के साथ आ रहा है। फर्स्ट पार्ट आपका लग गया। अब सेकंड पार्ट पे चलते हैं, थोड़ा स्पेस बनाते हैं यहाँ पे। सेकंड पार्ट में कह रहा है अदृश्यक द्वारा उत्पन्न रेखीय आवर्धन, तो आप जानते हो रेखीय आवर्धन को स्मॉल एम से लिखते हैं, बराबर प्रतिबिंब की लंबाई बटा वस्तु की लंबाई बराबर कितना वी अपान यू होता है। प्रतिबिंब उल्टा बनेगा तो माइनस सिंबल आगे लगेगा, तो आप आगे देखना एम बराबर कितना माइनस वी अपान यू. अच्छा अदृश्यक के द्वारा कह रहा है, सेकंड पार्ट देखो, अदृश्यक द्वारा उत्पन्न रेखीय आवर्धन, तो यहाँ पे सफिक्स में ओ लगा दो, यहाँ सफिक्स में ओ लगा दो, यहाँ सफिक्स में ओ लगा दो, जीरो नहीं लिखा है, ओ लिखा है, ऑब्जेक्टिव लेंस का पहला वर्ड ओ लिखा है। आप आगे देखना, यहाँ पे आओ माइनस वी ओ, तो वी ओ का मान आपने निकाला दस सेंटीमीटर, वो भी किसमें, प्लस में, तो प्लस टेन सी एम, फिर अपान यू ओ, अभी आपने देखा था यू ओ का मान कितना निकला था दस बटे नौ, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दस बटे नौ सेंटीमीटर, और सिंबल माइनस में। आप पूछोगे माइनस में क्यों आप लगा रहे हो, आप जानते हो वस्तु किधर बाईं तरफ होगा, बाईं तरफ की दूरी माइनस सिंबल के साथ होती है, तो आप जानते हो माइनस माइनस यहाँ पे क्या प्लस हो जाएगा, तो ओवरऑल आप यहाँ पे देखोगे तो एम सफिक्स में ओ that is equal to, आप देखो प्लस माइनस यहाँ पे सॉल्व करोगे, माइनस और माइनस माइनस का गुणा क्या हो जाएगा, प्लस, ओवरऑल क्या आएगा, प्लस आएगा, या माइनस माइनस कैंसिल कर दो तो भी प्लस आएगा, और सेंटीमीटर से ये सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा, नौ ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, आप देखो दस दस कट जाएगा, ठीक, आप देखो दस से दस कैंसिल, तो यहाँ पे कितना आ गया नौ। आप यूं कह सकते हो कि जो अभिदृश्यक Lens है वस्तु का जो भी आकार होगा उससे नौ गुना बड़ा प्रतिबिंब बनाएगा। अब इसके बाद फिर तीसरा पार्ट, सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता, थोड़ा स्पेस बनाते हैं फिर आवर्धन क्षमता भी निकाली जाती है। अच्छा, आप जानते हो इस केस में आवर्धन क्षमता का जो फार्मूला आपका होगा, आप जानते हो V O upon U O into D upon F E. हम यहाँ पे लिखते हैं एम, ये कब की बात है, जब प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पे, बराबर minus V O upon U O और into D upon F E. ये लो आप वैल्यू रखो, M infinite that is equal to minus, अब आप यहाँ पे आ जाओ वी ओ, वी ओ का मान आपने निकाला, अभी हमने जानबूझ कर नहीं मिटाया था कि आवश्यकता पड़ने वाली थी, यहाँ पे कितना हो जाएगा दस सेंटीमीटर, ठीक। फिर यूओ, यूओ का मान अभी निकला था इसके पहले, आप जानते हो कितना, दस बटे नौ सेंटीमीटर। फिर डी कितना, पच्चीस सेंटीमीटर, और एफ ई, एफ ई का मान दिया हुआ कितना, दो सेंटीमीटर। अब आप आगे लो, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर सब कैंसिल, यहाँ पे हो जाएगा एम सफिक्स में इनफाइनाइट, दस से दस भी कैंसिल हो गया, तो फिर आप आगे देखोगे नौ ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा नौ गुणे पच्चीस और बटे दो, ठीक, तो बराबर पच्चीस को नौ से गुणा करो कितना, दो सौ पच्चीस बटे दो। तो इस प्रकार से आप देखोगे एम सफिक्स में इनफाइनाइट, दो सौ पच्चीस को दो से भाग कर दो, तो आप जानते हो अगर दो सौ होता तो सौ आता, बारह दशमलव पाँच और जुड़ जाएगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ बारह दशमलव पाँच। मतलब वस्तु का जो भी अपना वास्तविक आकार होगा उसका एक सौ बारह दशमलव पाँच गुना बड़ा प्रतिबिंब बनेगा, अंतिम प्रतिबिंब की हम बात कर रहे हैं। इस प्रकार से आपने क्वेश्चन देखा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। आप देखो, केवल आंख से देखने पर चंद्रमा का दर्शन कोण जीरो पॉइंट सिक्स डिग्री है। एक दूरदर्शी के अदृश्य तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः दो सौ सेंटीमीटर व पाँच सेंटीमीटर हैं। इससे चंद्रमा को देखने पर दर्शन कोण कितना प्रतीत होगा? देखो, अभी तक जो भी क्वेश्चन आप लगा रहे थे वो किस पे था, Microscope के। अब जो क्वेश्चन आपको सामने मिला किसका, telescope का। सबसे पहले आप देखना, केवल आंख से देखने पर चंद्रमा का दर्शन कोण जीरो पॉइंट सिक्स है, कोई यंत्र नहीं लगाया, सीधे हम चंद्रमा को देख रहे हैं, दर्शन कोण कितना, जीरो पॉइंट सिक्स, मतलब आप यूं कह सकते हो गिवन।
फाई, अब चाहे फाई लिखो, थीटा लिखो या फिर अल्फा या बीटा लिखो, जो आपको उचित तो कुछ लेना है। हमने फाई ले लिया मान लो। फाई का मतलब क्या, वस्तु द्वारा सीधे नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। तो phi that is equal to कितना, 0.6 डिग्री। अच्छा फिर चलो, और दूरदर्शी के अदृश्य और नेत्रिका की फोकस दूरियां दिया हुआ है, तो आप यूं कह सकते हो एफ ओ बराबर प्लस 200 सी एम, और साथ ही साथ आप लो एफ ई बराबर प्लस यहाँ पे क्या 5 और सी एम। अगर हम इस टेलीस्कोप से चंद्रमा को देखें तो दर्शन कोण कितना दिखाई पड़ेगा, मतलब आप जानते हो बीटा की वैल्यू निकालनी है, बीटा बराबर क्वेश्चन मार्क। आप अच्छे तरीके से जानते हो, थ्योरी हमने पढ़ाई है लेक्चर नंबर 17 और लेक्चर नंबर 18 में। कोई प्रॉब्लम है एक बार फिर से आप उसको देख सकते हो। नोट्स आपने तैयार किया होगा, कुछ न्यूमेरिकल आपने अपनी तरफ से लगाया होगा, ये तुम अपनी तरफ से लगवा रहे हैं। आप जानते हो आवर्धन क्षमता जिसको हम कैपिटल एम से लिखते हैं, ये बराबर होता है प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण और बटे स्वयं वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण। तो आप यूं कह सकते हो थीटा, थीटा का मतलब क्या, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण और बटे स्वयं वस्तु द्वारा नेत्र पर बनाया गया दर्शन कोण, इसको हम फाई से लिखते हैं। और आप जानते हो टेलीस्कोप के लिए इसका फार्मूला क्या निकला था, minus F O upon F E. अब आप वैल्यू फिट करो, थीटा का मान निकालना है इसी क्वेश्चन मार्क ये, तो आप जानते हो थीटा, थीटा बराबर minus F O upon F E और इंटू फाई। तो थीटा बराबर माइनस एफ ओ, तो एफ ओ का मान कितना दिया है 200 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे कितना हो गया 200 सेंटीमीटर। एफ ई का मान कितना 5 सेंटीमीटर, ये हो गया। आप जानते हो दोनों उत्तल लेंस है, दोनों की फोकस दूरियां प्लस सिंबल के साथ होंगी, हमने प्लस सिंबल जानबूझ के नहीं लगाया, लिखेंगे कैंसिल करना पड़ेगा, फायदा क्या। आप आगे चलो, इसके बाद फिर फाई, फाई की वैल्यू कितनी 0.6 डिग्री, तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, तो थीटा बराबर माइनस, और आप जानते हो पाँच चौक बीस कितना आ जाएगा 40 और गुणे 0.6 डिग्री, ठीक। तो इस प्रकार से आप देखोगे थीटा बराबर छः चौक चौबीस बराबर कितना आ जाएगा माइनस चौबीस डिग्री। अब आप पूछोगे माइनस का तात्पर्य क्या, माइनस का तात्पर्य कि उल्टा, वस्तु के सापेक्ष उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। आप चाहो तो माइनस सिंबल हटा भी सकते हो। आपको यहाँ पे क्या अंतिम प्रतिबिंब द्वारा बनाए गए दर्शन कोण का परिमाण चाहिए, माइनस सिंबल हटा के आप 24 डिग्री बोल सकते हो, या माइनस अगर लगाए हो तो फिर आपका एक मैसेज है कि वस्तु के सापेक्ष उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। इस प्रकार से आपने क्वेश्चन नंबर 6 देखा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। अगला क्वेश्चन शुरू करने से पहले एक जानकारी आपको दें, हमने एक नया चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है Pankaj Sir Lectures, और हमारी कोशिश होगी कि आगे से लॉन्ग वीडियोस उस पर आपको मिलें।
उस चैनल को आप सब्सक्राइब करो, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। तो अगला फिर क्वेश्चन नंबर सेवन आप देखना। एक खगोलीय दूरदर्शी के अदृश्य तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः 60 सेंटीमीटर व 5 सेंटीमीटर हैं। ठीक, दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बतानी है और उसकी लंबाई बतानी है, लेकिन कंडीशन दिया है कि अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पर बने, और फिर सेकंड पार्ट में कह रहा है कि अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। हम दोनों पार्ट लेके चलेंगे। सबसे पहले पहला पार्ट लेते हैं। आप देखो फर्स्ट पार्ट, ठीक, अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पे बने। पहले देखो क्या क्या दिया हुआ है। आप एक काम करो, यहाँ पे लिखो गिवन। ठीक, सबसे पहले आप देखो खगोलीय दूरदर्शी के अदृश्यक व नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः 60 सेंटीमीटर व 5 सेंटीमीटर हैं। आप यूं कह सकते हो F O that is equal to plus sixty C M और F E that is equal to plus five C M. अब आप देखना, आपको क्या आवर्धन क्षमता बतानी है, लंबाई बतानी है। पहले कंडीशन में जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, अनंत पे बने, तो आप देखो आवर्धन क्षमता के लिए एम और सफिक्स में हमने इनफाइनाइट लगा दिया और ये बराबर होता है minus F O upon F E. आप वैल्यू रखो माइनस एफ ओ, तो एफ ओ का मान कितना है 60 सेंटीमीटर प्लस सिंबल के साथ, तो यहाँ पे कितना हो गया प्लस सिक्सटी सी एम। फिर एफ ई, एफ ई कितना 5 सेंटीमीटर प्लस 5 सी एम, तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, तो बराबर हो जाएगा बारह पंचे साठ माइनस बारह। आप इस प्रकार से कहोगे M infinite that is equal to minus बारह। अब इसी में आपसे कह रहा है कि लंबाई भी बताओ, तो लंबाई के लिए आपको जानकारी दें L infinite that is equal to F O plus F E. आप जानते हो जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने उस समय सूक्ष्मदर्शी की जो लंबाई होती है उसका फार्मूला होता है F O plus F E. ऐसी कंडीशन में आप देखो एफ ओ, तो एफ ओ का मान कितना 60 सेंटीमीटर, तो प्लस सिक्सटी सी एम, फिर प्लस और ये कितना फाइव सी एम, तो इस प्रकार से आप कह सकते हो L infinite that is equal to साठ और पाँच कितना पैंसठ, ये बराबर आपका हो जाएगा पैंसठ सेंटीमीटर। लंबाई निकल आई। पहला पार्ट लग गया। अब सेकंड पार्ट पे चलते हैं कि जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। ऐसी कंडीशन में स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हो। इसको हम हटाने जा रहे हैं, स्पेस बनाएंगे, फिर अगला क्वेश्चन लगाएंगे। उम्मीद है कि स्क्रीनशॉट आपने शायद ले भी लिया होगा। इसको हम हटाते हैं। अब सेकंड पार्ट आप देखना, तो सेकंड पार्ट में आपको बताना स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, एम और कैपिटल डी बराबर, तो एम डी की वैल्यू होती है minus F O upon F E, ठीक, और साथ ही साथ जानते हो one plus F E upon D, अब यहाँ पे मान रखते हैं M D that is equal to minus F O, F O का मान कितना 60 सेंटीमीटर, एफ ई का मान कितना 5 सेंटीमीटर, फिर 1 प्लस एफ ई कितना 5 सेंटीमीटर और ये कितना 25 सेंटीमीटर। आप सॉल्व करो, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, ठीक। ये देखना 5 है, ये कैंसिल हो गया, तो फिर यहाँ पे हो जाएगा M D that is equal to minus, आप जानते हो बारह पंचे साठ, तो यहाँ पे कितना आ गया 12, ठीक, गुणे यहाँ पे आओ 1 प्लस और यहाँ पे कितना हो जाएगा 5 एक कम और 5 को 5 से मल्टीप्लाई करो इतना 25, तो 1 प्लस 1 अपान इतना, तो बराबर हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, और यहाँ पे इसको सॉल्व कर दिया जाए तो यहाँ पे कितना हो जाएगा फिर तो 5 एलसीएम हो गया, ठीक। तो यहाँ पे कितना 5 प्लस 1, तो इस प्रकार से M D that is equal to minus twelve into पाँच और कितना छः और बटे पाँच, तो बराबर माइनस बारह छंग बहत्तर बटे पाँच। आप इसको यहाँ पे डिवाइड करो, माइनस, आप इसको कैंसिल करो, पाँच एक कम पाँच, फिर दो आएगा बारह बाईस, फिर इसको आप सॉल्व करो, माइनस बहत्तर बटे पाँच कितना हो जाएगा, पाँच को एक से आपका यहाँ पे हुआ, फिर कितना पे दो आएगा बाईस हो गया, पाँच चौक बीस, फिर आपका दो आया जीरो, पाँच चौक बीस, चौदह दशमलव चार, यानी आप यूँ कह सकते हो M D that is equal to minus fourteen point four. ये लग गया क्वेश्चन। आपने देखा सेकंड पार्ट में दो चीज़ें पूछी गई थी। आप देख रहे हो सेकंड पार्ट में हमने स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर जब अंतिम प्रतिबिंब बने उसमें आवर्धन क्षमता निकाल ली, लेकिन क्वेश्चन में जानते हो खाली आवर्धन क्षमता नहीं, दूरदर्शी की लंबाई भी पूछा जा रहा है। तो दूरदर्शी की लंबाई कैसे निकले, वो भी तब जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा हो, स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बन रहा हो। तो आपको समझाएं, अगर एल से लिखें चाहे डी से लिखें, आप देखो कैपिटल डी सफिक्स में एल का मतलब क्या, दूरदर्शी की लंबाई, और डी का मतलब क्या, उस समय लंबाई जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने, स्पर्श दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, मतलब 25 सेंटीमीटर के दूरी पर बने। तो ऐसी कंडीशन में इसका जो फार्मूला होता है F O plus U E. अब एफ ओ तो मालूम है, यू ई तो हमको मालूम ही नहीं है, कैसे निकालें तरीका हम बताते हैं। इसको मिटाते हैं, आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले लो, फिर इसको हम साफ करें, स्पेस बनाएं, फिर आगे क्वेश्चन हम आगे बढ़ाएं। उम्मीद है स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। अब इसको मिटाने चल रहे हैं।
देखो for a lens we know that, आप यूं कह सकते हो for a lens we know that, ठीक, क्या होता है one upon V minus one upon U और that is equal to one upon F. अब आप जानते हो F O plus U E तो है, हमको यू ई का मान नहीं मालूम, एफ ओ का मान तो मालूम है ही है। तो हम एक काम करें फॉर आई पीस, मतलब नेत्रिका के लिए, तो नेत्रिका के लिए बात आएगी तो यहाँ पे क्या करेंगे, ई कर देंगे, यहाँ पे ई कर देंगे और यहाँ पे ई कर देंगे। ठीक, हम लिख दें आपका नेत्रिका हेतु, ये लो। अब आगे आप देखना वन अपान वी ई, आप जानते हो अब दृश्यक लेंस जो भी प्रतिबिंब बनाता है, मान लो उसका नाम हम मान लें ए वन बी वन, वो नेत्रिका के लिए किसका, वस्तु का कार्य करता है और नेत्रिका उसका प्रतिबिंब बाईं तरफ ही बनाता है, ठीक, आभासी बनाता है। तो ऐसी कंडीशन में जो वी होगा, अच्छा आप जानते हो स्पष्ट जिसकी न्यूनतम दूरी पर बने कितना, 25 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे माइनस पच्चीस, फिर माइनस वन अपान यू ई, तो यू ई का मान हमको नहीं मालूम है, निकालना है, यू ई ऐसे रखो, फिर वन अपान एफ ई, तो एफ ई का मान हमको चाहिए, तो एफ ई का मान दिया हुआ है कितना, 5 सेंटीमीटर, हमने 5 लिख दिया। एक बार आपको फिर जानकारी दें हमने माइनस पच्चीस क्यों लिखा, आप लेक्चर नंबर 17 18 पे जाना, टेलीस्कोप को आप एक बार देखना, उसका डायग्राम देखना। आप जानते हो अब दृश्यक लेंस आगे होता है, नेत्रिका पीछे होती है ऐसे, ठीक, यहाँ पे वस्तु रखा होता है, ठीक, ऐसे किरणें जाती हैं, यहाँ पे ऐसे प्रतिबिंब बनाती हैं, ठीक, इसका नाम ए बी हो गया और इसका नाम यहाँ पे जो प्रतिबिंब बनेगा इसका नाम मान लो आपका ए वन और बी वन हो गया। तो ऐसी कंडीशन में ये मान लो लेंस है, तो आप जानते हो यहाँ से किरण गई और एक किरण यहाँ से गई, ऐसे ये पीछे बढ़ के यहाँ पे डॉटेड लाइन से आया, ये डॉटेड लाइन से, ये डॉटेड लाइन से ऐसे ये यहाँ पे, और ये डॉटेड लाइन से ऐसे पीछे यहाँ पे आया, और जो समांतर यहाँ पे गई थी वो फोकस से गुजरी, और यहीं पे कहीं ऐसे प्रतिबिंब आपका बनाता है, ये ऐसे, ये डॉटेड, ये ऐसे, यही आपका ए टू और बी टू कहलाता है। तो आप जानते हो ये दूरी कितनी है, 25 सेंटीमीटर, ठीक, ये, ठीक, और किधर, नेत्रिका के बाईं तरफ है, इसलिए माइनस पच्चीस है, माइनस यू ई, यू हमको पता ही नहीं है। अच्छा वन अपान यहाँ पे क्या फाइव क्यों लिखा, आप जानते हो नेत्रिका, नेत्रिका के नाम पे कौन, उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी प्लस में होती, प्लस में लिखा हुआ है। आप आगे चलो इसके बाद पहले इसको सॉल्व करके हम यूई का मान निकालेंगे। कैसे निकालें आप देखो, इसको आप इधर भेज दो, ठीक। तो यहाँ पे हो जाएगा minus one upon twenty five, और ये प्लस में है ना, इधर आएगा माइनस वन अपान फाइव, ये माइनस है ना, वन अपान यू ई उधर जाएगा, तो यहाँ पे कितना वन अपान यू ई। अब यहाँ पे एलसीएम ले लो ट्वेंटी फाइव, तो आप जानते हो पच्चीस को पच्चीस से डिवाइड करो एक आएगा, ऊपर गुणा करो यहाँ पे कितना माइनस वन, फिर यहाँ पे माइनस पाँच को लेके पच्चीस में भाग करो कितना आएगा पाँच, पाँच का ऊपर गुणा करो कितना आ जाएगा पाँच, ये ठीक बराबर वन अपान यू ई, ये हो गया। अब माइनस एक को माइनस पाँच कितना माइनस छः, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस छः बटा पच्चीस, ये बराबर हो गया वन अपान यू ई। तो यू ई बराबर माइनस और कितना हो जाएगा फिर ये पच्चीस और बटे छः सेंटीमीटर, ये यू ई का मान निकला। ये क्या है तो माइनस में आया और होना भी चाहिए, क्योंकि आप जानते हो अदृश्यक ने जो प्रतिबिंब ए वन बी वन बनाया था वही तो नेत्रिका के लिए वस्तु का कार्य करेगा। तो नेत्रिका के लिए वस्तु किधर है, उसके बाईं तरफ है ना, और बाईं तरफ की दूरी किसमें, माइनस सिंबल के साथ, इसलिए माइनस आया। एल सफिक्स में डी बराबर एफ ओ, एफ ओ मतलब क्या, अदृश्यक लेंस की फोकस दूरी साठ सेंटीमीटर, ये साठ हो गया, प्लस यू ई कितना पच्चीस बटे छः। फिर आप कहोगे माइनस सिंबल क्यों नहीं रखा, तो आपको फिर समझाएं, यहाँ पे हमको लंबाई चाहिए, यहाँ पे परिमाण रखने का मतलब कुछ भी नहीं है उचित। आप जानते हो जब फार्मूले में मान रखते हैं वहाँ पे तो माइनस सिंबल आपका यहाँ पे निकल के आया, खाली जताने के लिए कि नेत्रिका के बाईं तरफ वस्तु होगा बस। और यहाँ पे तो हमको अदृश्यक से नेत्रिका के बीच की दूरी नापनी है ना, तो यहाँ माइनस सिंबल नहीं रखेंगे, यहाँ पे उसका परिमाण रखेंगे। तो ऐसी कंडीशन में आप इसी को सॉल्व कर दो। तो यहाँ पे कितना सिक्सटी प्लस, आप आगे देखो एल डी बराबर कितना sixty plus twenty five upon six बराबर सिक्सटी, अब ये कितना प्लस, और इसको आप पच्चीस को छः से डिवाइड करो तो आप जानते हो छः चौक चौबीस, चार हो गया, एक बचेगा, फिर आपका दस हो जाएगा, छः कम छः, फिर कितना चार, छः सत्ते बयालीस, लगभग आपका सात आ गया। हमने अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बोला है, दोनों को आप यहाँ पे क्या ऐड कर दो, तो L D that is equal to चौंसठ दशमलव एक सात सेंटीमीटर, ठीक, ये निकला। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर सेवन आपने देखा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट देखना, एक अपवर्ती खगोलीय दूरदर्शी में अदृश्यक लेंस तथा नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः अस्सी सेंटीमीटर व चार सेंटीमीटर हैं। ये भी क्वेश्चन टेलीस्कोप का ही है। यदि अंतिम प्रतिबिंब कहाँ अनंत पर बने, मतलब क्या शांत नेत्र की अवस्था, तो ऐसी कंडीशन में दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बताओ और अदृश्यक और नेत्रिका के बीच की दूरी बताओ। बहुत आसान क्वेश्चन है। पहले देखो क्या क्या दिया हुआ है गिवन।
सबसे पहले आप देखो फोकस दूरियां क्रमशः 80 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर है। आप यूं कह सकते हो एफ ओ बराबर प्लस 80 सेंटीमीटर और एफ ई बराबर प्लस 4 सेंटीमीटर। ठीक, आवर्धन क्षमता निकालनी है, M infinite that is equal to minus F O upon F E, फिर माइनस, अब यहाँ पे एफ ओ, तो एफ ओ कितना प्लस 80 सेंटीमीटर अपॉन एफ ई कितना प्लस 4 सेंटीमीटर। तो ऐसी कंडीशन में सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, और आप जानते हो एम ये बराबर माइनस, आप जानते हो कितना आ जाएगा 20। पहला आंसर आ गया, कोई यूनिट नहीं होगी, आवर्धन क्षमता का कोई मात्रक ही नहीं होता है। अब आप आगे चलो, फिर इसके बाद सेकंड पार्ट क्या पूछ रहा है, अभिदृश्यक की और नेत्रिका के बीच की दूरी बताओ। मतलब कि जानते हो दूरदर्शी की लंबाई पूछ रहा है और प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, अनंत पे बन रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप अच्छी तरीके से जानते हो एल और इनफाइनाइट, एल कहो चाहे डी कहो, D for distance, L for length. अच्छा, अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, अनंत पे बन रहा है, तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पे क्या हो जाएगा, एफ ओ प्लस एफ ई, तो L infinite that is equal to F O की वैल्यू कितनी 80 सेंटीमीटर और एफ ई की वैल्यू कितनी 4 सेंटीमीटर। ठीक, तो L infinite that is equal to 84 centimetre, ये आपका लग गया। अब आगे चलते हैं फिर क्वेश्चन नंबर 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 आप देखना, 4 सेंटीमीटर व 60 सेंटीमीटर फोकस दूरियों वाले दो लेंसों से बने दूरदर्शी की अधिकतम लंबाई बताओ और इस दशा में आवर्धन क्षमता बताओ। इससे आसान क्वेश्चन कोई हो ही नहीं सकता, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले आप देखना क्या क्या दिया हुआ है। 4 सेंटीमीटर व 60 सेंटीमीटर फोकस दूरियों वाले दो लेंसों से बने दूरदर्शी, ध्यान रखना दूरदर्शी दिया है। अभिदृश्यक की फोकस दूरी ज्यादा होती है, इसलिए निश्चित रूप से 60 सेंटीमीटर किसकी फोकस दूरी होगी, अभिदृश्यक की। आप यहाँ पे आओ, given F O that is equal to plus sixty C M. अच्छा, उसके बाद चलो 4 सेंटीमीटर ये किसकी, नेत्रिका की हो जाएगी, F E that is equal to plus, और यहाँ पे क्या 4 सेंटीमीटर। आपको क्या बताना है, अधिकतम लंबाई। तो अधिकतम लंबाई के तात्पर्य समझें, अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, शांत नेत्र की अवस्था में अनंत पे बन रहा है। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पे आप देखना L infinite that is equal to F O plus F E, तो बराबर कितना हो जाएगा, 60 सेंटीमीटर प्लस 4 सेंटीमीटर बराबर 64 सेंटीमीटर, ये निकला। और आवर्धन क्षमता।
कब? जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बने? अनंत पे। आपको कोई क्वेश्चन में लिखा ही नहीं है, तो आपको पता है क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है कि आप जानते हो अधिकतम लंबाई, अधिकतम लंबाई तब होती है जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बनता है? अनंत पे बनता है। वो आंसर्ड है, आपको इतना समझना पड़ेगा। तो ऐसी कंडीशन में minus F O upon F E तो बराबर minus F O, F O की वैल्यू कितनी? सिक्सटी सी एम और एफ ई फोर और सी एम, तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, ठीक, बराबर चलो पंद्रह चौको साठ माइनस पंद्रह, आप जानते हो M infinite that is equal to minus fifteen, बस इसकी कोई यूनिट नहीं होगी आवर्धन क्षमता। माइनस क्यों? वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनेगा। अब आगे चलते हैं फिर क्वेश्चन नंबर टेन पे। इसका स्क्रीनशॉट लेना हो आप ले सकते हो, उम्मीद है आपने ले लिया होगा। इसको हम हटाते हैं, स्पेस बनाएं, फिर अगला क्वेश्चन बुलाएं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन, एक खगोलीय दूरदर्शी के शांत नेत्र के लिए आवर्धन क्षमता कितनी? आठ है तथा लेंसों के बीच की दूरी कितनी? अठारह सेंटीमीटर है। लेंसों की अलग अलग फोकस दूरियां बताओ। आप देखना एम इनफाइनाइट बराबर हमने एट लिख दिया। आप पूछोगे माइनस एट क्यों नहीं लिखा? हमने केवल परिमाण लिखा है। आप पूछोगे क्यों परिमाण लिखा, चिन्ह क्यों नहीं लगाया? देखो हमको एफ ओ एफ ई का मान निकालना है, यहाँ पे वस्तु की दूरी या फिर कोई लोकेशन हमको नहीं बतानी है, तो ऐसी कंडीशन में हमारा कैलकुलेशन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। आप यूँ कह सकते हो बराबर F O upon F E, मतलब आप यूँ कह सकते हो F O upon F E का मान कितना एट हो गया। हम केवल परिमाण की बात करें, हम लिख दें चाहे यहाँ पे केवल परिमाण ये, तो एक बार नीचे अपने साफ साफ अपने हिसाब से आप लिखना F O upon F E that is equal to eight. ये आपका क्वेश्चन नंबर वन हो गया। और आप जानते हो दोनों के बीच की दूरी कितना दिया? अठारह सेंटीमीटर। तो आप यूं कह सकते हो F O plus F E ये बराबर कितना? अट्ठारह। ये क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक। अब हम चाहेंगे इस क्वेश्चन को हम सॉल्व ना करें, आप खुद सॉल्व करो। ये जानते हो बहुत ही सिंपल क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ का क्वेश्चन बन गया। जैसे सिंपल आपने लगाया होगा एक्स प्लस वाई बराबर इतना और एक्स अपान वाई बराबर इतना, तो एक्स वाई का मान बताओ। उसी प्रकार से आप यहाँ पे सामने देख रहे हो, आप इसको खुद सॉल्व करना। आंसर कितना आएगा हम बोल दें आपको, इसका आंसर आएगा दो सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर। ये एफ ओ और ये एफ ई। ना लगा पाना कमेंट में करके आप बताना, एक वीडियो बना के फिर हम आपको भेज देंगे। अगला क्वेश्चन चलते हैं फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन पे।
अगला क्वेश्चन आप देखना, क्वेश्चन नंबर 11, एक खगोलीय दूरदर्शी के अदृश्य की फोकस दूरी 1 मीटर है, आवर्धन क्षमता कितनी 20 है। अब नेत्र Lens की फोकस दूरी क्या होगी, और साथ ही साथ कह रहा है शांत नेत्र की दशा में दूरदर्शी की लंबाई भी बताओ। आप देखना, सबसे पहले देखो दिया क्या है, एफ और ओ हमने क्यों लिखा, आप देखो अदृश्यक की फोकस दूरी तो एफ ओ बराबर 100 सेंटीमीटर। आप पूछोगे ये कहाँ से लाए, 1 मीटर दिया है ना, मीटर को हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया। अच्छा, उसके बाद चलो आवर्धन क्षमता, तो M infinite that is equal to minus twenty. आप बोलोगे माइनस क्यों लगाया, आप जानते हो आवर्धन क्षमता माइनस में इसलिए होती है क्योंकि वस्तु के सापेक्ष उल्टा प्रतिबिंब बनता है। अब नेत्र Lens की फोकस दूरी क्या होगी निकालना है, तो आप जानते हो अच्छी तरीके से M infinite that is equal to minus F O upon F E. तो ऐसी कंडीशन में minus twenty minus F O, तो एफ ओ का मान कितना, 100 सेंटीमीटर और बटे एफ ई निकालना है, ये आप इधर ले आओ, माइनस से माइनस कैंसिल, ये लो एफ ई इधर चला आया, that is equal to hundred C M upon twenty, बीस पंचे सौ, पाँच सेंटीमीटर निकल आया। नेत्रिका की फोकस दूरी कितनी है, 5 सेंटीमीटर। अच्छा, उसके बाद चलो फिर आप जानते हो इस दशा में दूरदर्शी की लंबाई बतानी है, तो आप यूं कह सकते हो एल सफिक्स में infinite that is equal to F O plus F E. तो एफ ओ कितना आप जानते हो 100 सेंटीमीटर प्लस एफ ई कितना 5 सेंटीमीटर, तो एल इनफाइनाइट बराबर 105 और सेंटीमीटर। यानी दूरदर्शी की लंबाई कितनी होगी, 105 सेंटीमीटर। अब जिस तक आगे लगा होगा 100 सेंटीमीटर दूर उसका फोकस है, वहां पे उसका प्रतिबिंब बनेगा, जिसका नाम हमने लेक्चर नंबर 17 और 18 में हमने आपको समझाया था, दूरदर्शी ए वन बी वन दिया था। और उससे 5 सेंटीमीटर की दूरी पर कौन अभिनेत्र Lens होगा, जब वहां से देखोगे प्रतिबिंब आपको अनंत पे दिखाई पड़ेगा। ये क्वेश्चन नंबर 11 था। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। क्वेश्चन नंबर 12, एक दूरदर्शी के अदृश्यक की फोकस दूरी 1 मीटर है। 1 मीटर मतलब क्या, 100 सेंटीमीटर। जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है तो उस समय लेंसों के बीच की दूरी कितनी, 1.05 मीटर होती है। 1.05 का मतलब क्या हुआ, 105 सेंटीमीटर। अब आप आगे देखना, नेत्रिका की फोकस दूरी बतानी है और साथ ही साथ दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बतानी है। चलो निकालते हैं। सबसे पहले देखो क्वेश्चन में दिया क्या है, गिवन।
ठीक, पहली वैल्यू आप जानते हो अवदृश्यक की फोकस दूरी एफ ओ बराबर 100 सेंटीमीटर। अच्छा, अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है, उस समय दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 105 सेंटीमीटर। तो ऐसी कंडीशन में आप जानते हो, देखो एल डी, एल मतलब क्या लंबाई, मतलब क्या दूरी अवदृश्यक से नेत्रिका की, तो ऐसी कंडीशन में आप जानते हो 105 सेंटीमीटर। ठीक, अच्छा निकालना क्या है, नेत्रिका की फोकस दूरी, एक तो एफ ही निकालना है और साथ ही साथ आपको आवर्धन क्षमता बतानी है, एम और सफिक्स में डी बराबर क्वेश्चन मार्क। कैसे लगे आप देखो, L D that is equal to F O plus U E, तो एल डी की वैल्यू कितनी, 105, एफ ओ, एफ ओ कितना 100 प्लस यू ई, तो यू ई बराबर 105 माइनस 100 और बराबर कितना 5 सेंटीमीटर। ध्यान रखना ये क्या निकला, नेत्रिका से नेत्रिका के लिए जो वस्तु है उसकी दूरी, और नेत्रिका के लिए वस्तु कौन है, जो अवदृश्यक ने प्रतिबिंब बनाया। आप जरा डायग्राम याद करो, लेक्चर नंबर 17, लेक्चर नंबर 18 पे वस्तु का नाम हम ए बी रखते थे। अवदृश्यक जो उसका प्रतिबिंब बनाता था उसका नाम हमने ए वन बी वन रखा था, और नेत्रिका जो प्रतिबिंब बनाता था उसका नाम हमने ए टू बी टू रखा था। तो आप यूं कह सकते हो कि नेत्रिका से ए वन बी वन की दूरी कितनी है, 5 सेंटीमीटर। अब आगे देखना, क्वेश्चन कह रहा है नेत्रिका की फोकस दूरी बताओ, कैसे निकाला जाए। तो आप यूं कह सकते हो फॉर आई पीस, मतलब अवनेत्र लेंस के लिए one upon V minus one upon U और that is equal to one upon F. और चूंकि अवनेत्र लेंस के लिए है तो सब जगह ई लगा दो, यहाँ पे ई लगा दो। अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, इस पर दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बन रहा है। तो ऐसी कंडीशन में one upon twenty five minus one upon U E, तो यू ई का मान कितना 5 बराबर वन अपान एफ ई। आप देखना वन अपान एफ ई। अब आगे सॉल्व किया जाए फिर इसको। एक चीज़ ध्यान रखना, चिन्ह जरूर रखना है यहाँ पे। आप जानते हो अवनेत्र लेंस के बाईं ओर तो वस्तु होगा तो माइनस, और जो प्रतिबिंब बनेगा वो भी अवनेत्र लेंस के बाईं ओर बनेगा तो यहाँ पर भी माइनस। तो आप जानते हो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे हो गया minus one upon twenty five plus one upon five that is equal to one upon F E.
आप यहाँ पे आओ, ट्वेंटी फाइव एल सी एम, तो यहाँ पे माइनस वन प्लस, और आप जानते हो यहाँ पे कितना five, one upon F E, तो इस प्रकार से आप देखोगे कितना हो जाएगा, पाँच में एक गया कितना चार, तो चार बटे पच्चीस बराबर वन अपान एफ ई, तो एफ ई बराबर हो जाएगा फिर पच्चीस बटे चार सेंटीमीटर। आप चाहो तो कैंसिल करके आप यहाँ पे क्या चार छंग चौबीस, छः दशमलव कुछ करके निकलेगा, छः दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर ये निकला। पहला पार्ट आपका निकल आया अवनत लेंस की फोकस दूरी। अब कह रहा है आवर्धन क्षमता बताओ, तो आवर्धन क्षमता के लिए आप देखना एम सफिक्स में D that is equal to minus F O upon F E और यहाँ पे one plus F E upon D, ठीक, इसी में वैल्यू रखो सीधे आपका आंसर निकल आएगा। एम सफिक्स में D minus F O, F O की वैल्यू आप देखो दिया हुआ है कितना हंड्रेड सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हंड्रेड हो गया सेंटीमीटर। एफ ई अभी तुरंत आपने मेहनत करके निकाला कितना पच्चीस बटे चार, तो यहाँ पे पच्चीस बटे चार और सेंटीमीटर। फिर आप यहाँ पे आओ वन प्लस एफ ई, तो एफ ई कितना पच्चीस बटे चार यहाँ पे सेंटीमीटर, और डी कितना पच्चीस और सेंटीमीटर, ठीक। अब जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर दिया जाए, तो आप आगे देखो पहले सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, तो यहाँ पे फिर आपका हो जाएगा एम और सफिक्स में D that is equal to minus, ठीक, ये चार ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा सौ गुणे चार बटे और यहाँ पे नीचे पच्चीस, ठीक। और आप यहाँ पे आ जाओ वन प्लस, यहाँ पे देखना ये पच्चीस से पच्चीस क्या होगा कैंसिल हो गया, चार नीचे आ जाएगा वन अपान फोर ऐसे। तो आप जानते हो पच्चीस चौका सौ, एम सफिक्स में D that is equal to कितना हो गया यहाँ पे चार को चार से मल्टीप्लाई करो सिक्सटीन, और यहाँ पे चार एलसीएम हो गया, तो यहाँ पे चार प्लस एक, तो यहाँ पे हो जाएगा एम सफिक्स में डी माइनस सिक्सटीन इंटू चार और एक कितना पाँच और बटे चार, आप जानते हो चार चौक सोलह, तो बराबर हो जाएगा ये। तो इस प्रकार से एम और सफिक्स में डी पाँच चौक बीस माइनस ट्वेंटी, मात्रा कुछ होना नहीं है। लग गया क्वेश्चन। एक क्वेश्चन और आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अगर आप उचित समझो, आवश्यक समझो, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। उम्मीद है स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। स्पेस बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन शुरू करते हैं फिर।
स्पष्ट दृष्टि के लिए फोकस की गई दूरदर्शी के अपदृश्यक द्वारा प्रतिबिंब अपदृश्यक से 0.75 मीटर पीछे बनता है। दोनों लेंसों के बीच की दूरी 0.80 मीटर है। दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बताओ। फिर क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है। पढ़ने को तो क्वेश्चन पूरा पढ़ा जा सकता है, लेकिन बाई पार्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। पहले ऊपर का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, फिर आगे देखते हैं सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है। स्पष्ट दृश्य के लिए फोकस की गई दूरदर्शी के अपदृश्यक द्वारा प्रतिबिंब अपदृश्यक से 0.75 मीटर पीछे बनता है। आप जानते हो प्रकाश किरणें कहाँ से आ रही हैं, अनंत से आ रही हैं, और वे प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर तो ना हो परंतु आपस में समांतर हों, लेंस से अपवर्तित होकर फोकस तल पर कहीं केंद्रित होती हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो अपदृश्यक लेंस है उसकी फोकस दूरी कितनी है, 0.75 मीटर, मतलब 75 सेंटीमीटर। पहले आप देखो क्या क्या दिया हुआ है, जो दिया पहले उसको लिखा जाए। गिवन, ठीक, एफ ओ बराबर प्लस, नहीं भी लगाओगे तो भी चलेगा, उत्तल लेंस के फोकस दूरी प्लस में ही होती है। अब ऐसी कंडीशन में कितना, 75 और सेंटीमीटर। अच्छा, ऐसी कंडीशन में आप जानते हो लेंस के बीच की दूरी कितनी है, 0.80 मीटर, मतलब 80 सेंटीमीटर। आप यहाँ पे आओ और उसी को हम दूरदर्शी की लंबाई कहते हैं, तो एल डी बराबर कितना हो गया, F O plus U E, और ये कितना दिया हुआ है, 80 सेंटीमीटर। ठीक, तो आप यहीं पे निपटा दो ना। एफ ओ का मान कितना है, 75 सेंटीमीटर प्लस यू ई बराबर, और यहाँ पे कितना, 80 सेंटीमीटर। ठीक, एफ ओ के नीचे एफ ओ, यू ई का मान नहीं मालूम है, निकालना है, और ये कितना दिया हुआ टोटल, 80 सेंटीमीटर। तो यू ई बराबर कितना हो जाएगा, 80 सेंटीमीटर माइनस 75 सेंटीमीटर और बराबर कितना, 5 सेंटीमीटर। ये क्या निकला, यू ई की वैल्यू निकली, परिमाण उसका निकला। हमको क्या निकालना है, आवर्धन क्षमता। तो आवर्धन क्षमता निकालने के लिए आप जानते हो फार्मूला अच्छी तरीके से कि F O upon F E होता है। तो हमको एफ ई चाहिए, तो एफ ई के लिए आप यहाँ पे आओ, नेत्रिका हेतु, आप यहाँ पे लिखो नेत्रिका हेतु one upon V minus one upon U और that is equal to one upon F. ठीक, यहाँ पे ई, यहाँ पे ई और यहाँ पे ई, नेत्रिका के लिए है ना। आप आगे चलो, ये फिर ये फिर ये, 25 सेंटीमीटर दूरी बन रहा है और नेत्रिका के किधर बाईं ओर बनेगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक बटे और माइनस पच्चीस।
फिर minus one upon U E, U E का मान कितना, पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ पे माइनस पाँच। क्यों माइनस पाँच? आप जानते हो नेत्रिका के बाईं तरफ वस्तु है भाई। अभिदृश्यक लेंस ने जो प्रतिबिंब बनाया उसका नाम क्या था, ए वन बी वन। नेत्रिका के लिए उसने क्या वस्तु का कार्य किया, वो कितनी दूर है, पाँच सेंटीमीटर दूर है, बाईं तरफ है, इसलिए माइनस पाँच हो गया। फिर वन अपान एफ ई हमको निकालना है, सॉल्व किया जाए इसको। तो जब इसको सॉल्व करोगे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो यहाँ पे हो गया एक बटा पच्चीस माइनस में, और ये प्लस एक बटा पाँच, और ये बराबर कितना, वन अपान एफ ई, पच्चीस एलसीएम हो गया। तो आप जानते हो कितना, पच्चीस को पच्चीस से डिवाइड करो, एक आएगा ऊपर गुणा करो यहाँ पे कितना, माइनस वन, यहाँ पे फिर प्लस, और यहाँ पे क्या पचाम पच्चीस, तो यहाँ पे कितना पाँच बराबर वन अपान एफ ई। पाँच में गया कितना हुआ चार, तो चार बटे पच्चीस बराबर वन अपान एफ ई। तो एफ ई बराबर पच्चीस बटे चार बराबर छः दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर। ये क्या निकला जानते हो, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी निकली। अच्छा, हमको तो क्या बताना है, आवर्धन क्षमता बतानी है। आप देखो है ना, दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बताओ। तो आवर्धन क्षमता के लिए हम इधर आते हैं दो मिनट के लिए। आप देखना आवर्धन क्षमता का फार्मूला पहले आप देखना, एम डी क्या टेलीस्कोप है ना, और टेलीस्कोप की आवर्धन क्षमता का फार्मूला आप अच्छी तरीके जानते हो, minus F O upon F E और वन प्लस, ठीक, और उसके बाद फिर क्या हो जाएगा F E upon D. Value रखो, सीधे आपको आंसर मिलेगा। चलो रख के ट्राई करते हैं। M D minus F O, तो एफ ओ का मान कितना पचहत्तर, एफ ई अभी आपने निकाला छः दशमलव दो पाँच या पच्चीस बटे चार कह दो, ये लो, चिन्ह कहीं नहीं रखना क्योंकि आप जानते हो प्लस प्लस रखेंगे कैंसिल हो जाएगा, ठीक, ऑलरेडी माइनस यहाँ पे आएगा। फिर वन प्लस एफ ई, तो एफ ई कितना पच्चीस बटे चार और बटे डी कितना पच्चीस, ये लो। तो यहाँ पे फिर एम डी, यहाँ पे आप जानते हो पच्चीस तिया पचहत्तर, ठीक, और ये चार ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा चार तिया बारह, यहाँ पे कितना माइनस ट्वेल्व। अब आप यहाँ पे आओ, वन प्लस पच्चीस से पच्चीस कैंसिल, चार नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन अपान फोर, ये तो बराबर फिर माइनस बारह, और आप यहाँ पे आओ चार एलसीएम हो गया, तो यहाँ पे कितना चार प्लस एक, ठीक, तो एम सफिक्स में डी माइनस बारह, और यहाँ पे चार और एक कितना पाँच बटे चार, ठीक, तो बराबर माइनस बारह पंचे साठ, आप जानते हो साठ बटे चार, यही तो हुआ, ठीक, और आप जानते हो पंद्रह चौको साठ, ये लो, तो इस प्रकार से निकला एम और सफिक्स में D that is equal to minus fifteen. ये आपका आंसर पहले पार्ट का। अब इसके बाद सेकेंड पार्ट में देखो क्या पूछ रहा है, श्रांत नेत्र से देखने हेतु नेत्रिका को कितना पीछे खिसकाना होगा और तब आवर्धन क्षमता कितनी होगी। देखो इस समय जो प्रतिबिंब बन रहा है कहाँ बन रहा है, पच्चीस सेंटीमीटर दूर बन रहा है, स्पष्ट दृश्य की न्यूनतम दूरी बन रहा है। और सेकंड पार्ट में कह रहा है कि नहीं, हमको श्रांत नेत्र की अवस्था में देखना है। तो आप बताओ हम नेत्रिका को कितना पीछे खिसकाएं। आप जानते हो अच्छे तरीके से श्रांत नेत्र की अवस्था में अंतिम प्रतिबिंब बनता है अनंत पे, और अनंत पे प्रतिबिंब तब बनता है जब वस्तु कहाँ पे रखा हो, फोकस पे रखा हो। इसका मतलब कि वस्तु कहाँ पे रखा हो, नेत्रिका के फोकस पे रखा हो। अगर आप उचित समझो, आवश्यक समझो, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम स्पेस बनाते हैं, फिर सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। उम्मीद है कि स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। अब इसको हम हटा रहे हैं, देखना ये देखो अनंत पर प्रतिबिंब बनाने के लिए अब दृश्यक से नेत्रिका के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए पहले ये निकाला जाए। आप यूं कह सकते हो एल और सफिक्स में यहाँ पे इनफाइनाइट बराबर, तो यहाँ पे F O plus F E बराबर, चलो तो एफ ओ का मान कितना, पचहत्तर सेंटीमीटर प्लस एफ ई कितना, अभी आपने निकाला छः दशमलव दो पाँच, ठीक। तो एल इनफाइनाइट बराबर, आप जानते हो पचहत्तर में छः जोड़ दो कितना, इक्यासी दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर। अच्छा दोनों के बीच की दूरी है कितनी, अस्सी सेंटीमीटर। तो अनंत पर प्रतिबिंब पाने के लिए दोनों के बीच की दूरी होनी कितनी चाहिए, इक्यासी दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर। और खिसकता कौन है, ऊपर जो रैक पिनियन अरेंजमेंट लगा होता है उसको घुमाने पर, नाब उसका घुमाने पर कौन खिसकता है, अब दृश्यक नहीं, नेत्रिका खिसकती है। तो नेत्रिका को कितना खिसकाना पड़ेगा, आप यूं कह सकते हो नेत्रिका का विस्थापन, ठीक। तो इक्यासी दशमलव दो पाँच करोगे तब अनंत पर प्रतिबिंब बनेगा। और स्पष्ट दृश्य की दशा में बीच की दूरी कितनी, अस्सी सेंटीमीटर, ठीक। तो बराबर कितना, एक दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। नेत्रिका को खिसकाओ, आप यूं कह सकते हो नेत्रिका को बाहर की ओर खिसकाना होगा, ये, ठीक। अच्छा फिर कह रहा है आवर्धन क्षमता कितनी होगी, तो आवर्धन क्षमता का फार्मूला आप अच्छी तरीके से जानते हो, एम इनफाइनाइट बराबर minus F O upon F E. कई क्वेश्चन आपने सॉल्व किया है यहाँ पे। तो ऐसी कंडीशन में M infinite that is equal to minus F O upon F E, तो बराबर माइनस एफ ओ, तो एफ ओ का मान कितना, प्लस पचहत्तर सेंटीमीटर।
और एफ ई कितना, पच्चीस बटे चार, ये तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल। तो ऐसी कंडीशन में आप देखोगे एम इनफाइनाइट बराबर माइनस, ठीक, पचहत्तर गुणे चार और बटे पच्चीस, ये प्लस रहेगा। तो आप जानते हो उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा प्लस में होती है। तो यहाँ पे कितना, पच्चीस तिया पचहत्तर हो गया। तो ऐसी कंडीशन में आप देखोगे एम इनफाइनाइट बराबर कितना, माइनस बारह, मात्रा कोई होना नहीं है। इस प्रकार से इस चैप्टर में आपने देखा हमने तेरह क्वेश्चन आपको लगवाए और तेरहों क्वेश्चन बिल्कुल मास्टरपीस क्वेश्चन है। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड में पूछे जाएंगे, हो सकता है यही पूछ लिए जाएं, हो सकता है इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे हैं, संख्या बदली हुई हो। कंपटीशन में भी आप बैठते हो तो इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमने सेलेक्टेड क्वेश्चन आपको लगवाए हैं और इसी के बेस पे बाकी जो भी क्वेश्चन आपके बुक में हो आप खुद सॉल्व करो। ये तेरहों क्वेश्चन बहुत ही मास्टरपीस क्वेश्चन थे। अगर वास्तव में इन तेरह क्वेश्चन को आपने समझ लिया है तो अगर अपनी बुक में क्वेश्चन को अगर आप पलटते हो, देखते हो, तो आप सारे न्यूमेरिकल आप लगा ले जाओगे, बाकी जो भी क्वेश्चन बचे होंगे। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है आप कमेंट करके हमको बताओ। और अगर आप चाहते हो रियली इसी प्रकार से पढ़ाई चलती रहे तो हमारे चैनल को आप अधिक से अधिक शेयर करो। आपके जितने भी क्लासमेट हैं उनके पास इसका लिंक ज़रूर होना चाहिए। और एक जानकारी आपको दें, इसके बाद Ray Optics हम जब शुरू करेंगे तो उसके लिए हमने एक नया चैनल बनाया हुआ है। केवल Ray Optics नहीं बल्कि हमारे जितने भी लॉन्ग वीडियोज़ हैं पढ़ाई वाले, हम कोशिश करेंगे पढ़ाई वाली वीडियो आपको उस पर मिले। उसका नाम है Pankaj Sir Lectures। उस चैनल को आप Subscribe कर लो, उसके बारे में भी अपने सभी क्लासमेट को आप बताओ। जितने अधिक से अधिक हमारे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे इस चैनल पर भी और उस चैनल पर भी, हम भी प्रोत्साहित होंगे और हम भी रात रात भर जाग कर आपके लिए मेहनत करने को तैयार हैं कि आपके बोर्ड एग्जाम के पहले या आपके कंपटीशन के एग्जाम के पहले हम मैक्सिमम physics के कंटेंट आपको उपलब्ध करा दें। इसके बाद अभी हम इसी Optics सीरीज में लेक्चर नंबर ट्वेंटी आपको और देंगे। लेक्चर नंबर ट्वेंटी में हमने लेक्चर नंबर वन से लेके और लेक्चर नंबर आपका एटीन तक जितने भी चैप्टर पढ़ाए हैं, ओवरऑल सेलेक्टेड क्वेश्चन आपका पहले चैप्टर से लेके वो आखिरी चैप्टर तक आपके बुक का हम सॉल्व कराएंगे। सारे क्वेश्चन तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन जितने सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं वो जरूर हम सॉल्व कराएंगे। इस प्रकार से लेक्चर नंबर वन से लेके लेक्चर नंबर ट्वेंटी Optics सीरीज अगर आप देख लेते हो, ढंग से समझ लेते हो, अपना नोट्स आप बना लेते हो, तो आप किसी भी कंपटीशन में बैठोगे आप निराश नहीं होगे। जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप सॉल्व करके आओगे। तो मिलते हैं इसके बाद फिर लेक्चर नंबर ट्वेंटी में Optics सीरीज के, जिसमें पूरी की पूरी Optics, लेकिन कौन सी वेव Optics नहीं, अभी Ray Optics ये जो सिलेक्टेड क्वेश्चन होगा वो हम सॉल्व कराएंगे। और इसका हमारा प्रयास होगा कि जब Ray Optics शुरू करें तो उसके लिए हम लाइव आपको पढ़ाएं। आप अपनी, आपका जो भी विचार होगा, जो भी आपकी सलाह होगी, कमेंट करके हमको ज़रूर बताना। That's all, best of luck.